जब आपके पेट में कीड़े हो जाएं तो ये उन सभी पोषक तत्वों का फ़ायदा शरीर को नहीं पहुंचने देते जो भोजन के ज़रिए आपको मिलने चाहिए। इसकी वजह से पेट में तकलीफ हो सकती है और धीरे-धीरे शरीर कमज़ोर होने लगता है। आमतौर पर ऐसा इसलिए होता है क्योंकि साफ सफाई का ध्यान नहीं रखते और कुछ भी उल्टा-पुल्टा खाने लगते हैं। खासकर छोटे बच्चों को ऐसी तकलीफ ज़्यादा होती है। अगर पेट में कीड़ा होने का शक पैदा हो तो आप किचन की चीज़ों की मदद से इससे निजात पा सकते हैं। Kalonji में कई आयुर्वेदिक गुण पाए जाते हैं जो हमारे पेट के लिए लाभकारी माने जाते हैं। अगर आप रात को सोने से पहले 10 ग्राम Kalonji पाउडर के 3 चम्मच शहद के साथ मिक्स करके खा लें, इससे कीड़े का नामो निशान मिट जाएगा। काली मिर्च वो मसाला है जिसके इस्तेमाल से कई रेसिपीज़ का स्वाद बढ़ जाता है। अगर आप एक गिलास छाछ में थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर मिलाकर रात के वक्त पी लेंगे तो इससे pet ke kide मर जाएंगे। शहद हमारी सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है। आप दिन में 3 बार शहद के साथ अजवाइन को मिलाकर पी जाएं, इससे कीड़े का खात्मा हो जाता है। सर्दी के मौसम में मूली खाना बेहद फ़ायदेमंद माना जाता है। अगर इस सीज़न में आपके पेट में कीड़े हो जाएं तो मूली का रस निकालकर इसमें काली मिर्च पाउडर और काला नमक मिक्स कर लें और दिन में 2 बार पिएं। गाजर को एक बेहद पौष्टिक सब्जी के रूप में खाया जाता है। आप पेट से कीड़े को निकालने के लिए आप गाजर की कांजी तैयार करें और 4 से 5 दिनों तक इसे पिएं। इससे आपको मनचाहा रिजल्ट हासिल होगा। ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहिए Medical Mike. साथ ही हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।